बोद गया बिहार बिहार की राजधानी पटना के दक्षिनपूरों में लगबग 100 किलोमेटर दूर बोद गया जिल्ले से एक छोटा शहर है बोद गया में बोधी पेट की नीचे तपस्या कर रहे भगवान गौतन बुद्द को इनान की प्राप्ति रहीती तब इस से बोध गया इस प्लेस को बहुत इंपोर्टन माना जाता है साल 2002 में युनिसको द्वारा इस शहर को विश्व विरासस्तल गुशित किया गया भगवान बुद्दी ज्यास थली यहां बुद्द मुर्टी ज्यान मुद्रा में 80 फीट उची खुली हवा में है यहां मुर्टी एक कमल पर विराजमान है यहां प्रतिमा बलुआ पत्थर ब्लॉक और लाल ग्रिनेट का मिश्रन है इस बुद्द मुर्टी के लिए न्यू पत्थर 1982 में रखा गया था इस प्रतिमा को पुरा करने के लिए साथ साल लग गया कि अहां प्रतिमान है झाल झाल महा बोदी विहार महा वो बोदी विहार बोद के अस्तित प्रसित बहुत्त विहार है यूनसकु ने इसे विश्व दरोहर घोशित किया है यह विहार उसी स्थान पर कड़ा है जहां गवतम बुद्द ने ध्यान प्राप्त किया था इस विहार की बनावत समराथ अशुग दुआरा स्थापिस तूप के समान है इस विहार में गौतम बुद्ध की बहुत बड़ी मूर्थी स्तापित है यह मूर्थी पादमासन की मुद्रा में है बूदी रुक्ष इसी रुक्षक के नीचे भगवान बुद्ध को ध्यान प्राप्त हुआ था बुद्ध ने ध्यान प्राप्ति के बाद दुसरा सप्ता इसी बोधी रुक्षक के आगे खड़ा आवस्ता में बिताया था बोधी का आर्थ होता है ध्यान और बोधी रुक्ष का अर्थ होता है ध्यान का रुक्षा इसलिए इसे ध्यान का रुक्ष भी कहा जाता है झाल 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 झाल